भाषा का स्तर बहुत खराब होता जा रहा है। ये प्रवक्ता हैं, इनकी सारी आवाज़ जो है पूरे देश में जा रही है और आपका प्रोग्राम इतना कॉमन पॉपुलर है, लेडीज भी देखती हैं और जो कभी कभी इतनी गंदी गंदी बातें करती हैं जो बिल्कुल उनको शोभा नहीं देती है। और मैं सारे प्रवक्ताओं को नमन करता हूं और उनका आदर करता हूं। साथ में ये बोलता हूं कि अपनी अपनी पार्टी का सारा जे जो भी इनको बोलना है वक्तव्य दें, एक दूसरे की आलोचना करते हैं, बुराई करते हैं। बुरा जो देखन में चला बुरा ना मिलिया को, जो दिल खोजा आपना मुझसे बुरा ना हो। और भैया जी एक बात और, मेरा मैं आपके शो में बहुत बार आ चुका हूँ।
क्या नाम है आपका? अच्छा, ओहो, तो असुर शब्द हटाया मैंने, ये गलत, ये शब्द गलत, नहीं मान्य, मान्य नहीं होगा। मैं आ रहा हूं, खड़े रहो।
प्रतीक जी, एक्सपंज से मुझे ये भी याद आ रहा है कि 2019 से लेके 2024 के बीच में जो हमारे नेता स्पीच दिया करते थे तो लगभग आधी आधी स्पीचों को एक्सपंज कर दिया जाता था, यही ओम बिरला जी के द्वारा, और वहीं राज्यसभा में भी ऐसा किया जाता था।
हाँ। कितने हाँ।
तो rahul gandhi जी ने आज जो बात बोली है,
बिल्कुल गुप्ता जी, आप तो एकदम से बोलने लगे, बोलने दो उसको। हाँ।
rahul gandhi जी ने आज जो बात बोली है वो ये बोली है कि अगर आप सहयोग की बात करते हैं, अगर आप सहमति की बात करते हैं, तो आप खोखली बात मत करिए। सहयोग और सहमति बड़े भारी शब्द हैं, उनको अपने जो हृदय है उसमें अमल भी करिए, साथ में अपने चरित्र में अमल करने का काम करिए।
मैं आता हूं, आता हूं, आता हूं। हाँ।
क्योंकि 2019 से लेकर 2024 के बीच में हमने ये भी देखा कि पार्लियामेंट्री कमेटी में कोई चर्चा नहीं होती थी, बिल आ जाते थे, सदन में कोई चर्चा नहीं हो जाती थी। जब विपक्ष ने चाहा, कोरोना में लाखों लोग मर गए और हम सबके घर से मरे हैं, लाखों लोग मर गए, जब विपक्ष ने चाहा कि उस पर चर्चा होनी चाहिए तो ओम बिरला जी ने क्वेश्चन आवर को कैंसिल करने का काम किया, रद्द करने का काम किया।
मैं, मैं एक बात कहना, मैं, मैं एक बात आपकी, आपकी बात को ही आगे बढ़ा देता हूं।
और प्रतीक जी,
क्वेश्चन आवर जो होता है वो सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण चीजों में होता है और ऐसे ऐसे सवाल उसमें आते हैं कि जो मिनिस्ट्रीज को, मिनिस्टर्स को तैयार करके, तैयारी करके आना पड़ता है। और कुछ जैसे राज्यसभा में सुमोटो, उसमें भी वो बड़े विशेष प्रावधान है और संसद में इस बार कोई नजर ना लगे, इसका पूरा पूरा ऊपर वाले का और आप, आप, आप सब लोगों का तो सारा सहयोग होना चाहिए। जी, मैं just give me a second, give me a second. जी।
पहली बात।